उत्रपदेश विदानसवा चुनाव के पहले चिरट के मद्दान के बीच एक अजीब खबर सामने आई है उत्रपदेश के जनपत आगरा में रिक्से के मदस से 26 उंगली बाले युबक मद्दान करने के लिए पहुचा पहली बार मद्दान करके युबक काफी खुसना जराया जी हाँ जनपत आगरा में नौ विदानसवा सीटों पर जहां मद्दान सांतिपुर ढंग से संपन हुए मद्दान करने के लिए ब्रद व्यक्ति मैला प्रसों के सासत पहली बार मद्दान करने के लिए पहुचे की ग्रामिट बेदानसवा शेत के गाउं बलेरा का है जहां आनद प्रकास पुत्र विजय सिंग उम्र करीब 18 बर्स हातों पेरों में उनके पुल 26 उंगलिया है आज बलेरा पूलिंग बूत पर मत्दान करने के लिए रिक्से की मदद से पहुंचे थे आनद प्रकास की पिता विजय सिंग ने बताए कि पहली बार मेरा बेटा मत्दान करने के लिए इसके पैरों में 8-8 उंगलिया है जबकि 5-5 उंगलिया हातों में हैं हातों में अंगुटे नहीं है और पैरों में भी गुटने नहीं है देख से की मदद से आज अपने बेटे को मत्दान के लिए ल पर आया है आनत प्रकास ने बताया कि आज मैं बहुत कोशो कि आज मैंने पहली बार मत्दान किया है और मुझे मत्दान करने का मौका मिला मेरा सर नाम विजय सिंग है मैं यहां गाम पर लहरा थाना बलबरा एक आप देड़ा है आज पहली बार मत्दान करने आया है इसको कुछी थी के मैं पहली बार मत्दान करता हूं तो कम शका मेरी अवाज सरकार तक तो पहुंचे सरकार को यह सुनके आए तो हमारे जैसे विकलाव के लिए कोई नया काम करें नई योज ना लाए इससे हमें कुछ लाब मिले कि मेरा जित तीसरा बेटा है पांच बच्चे हैं दो लड़की है तीन दो लड़की आटीन लड़के इनकी इसकी आठारा साल पर हो गई हमर सा पहली बार मद्दान किया नों ने अधे समझ रहा है क्या होगा पता नहीं इसलिए पहली बार कर लिए इसके लिए क्या सेवाएं की गई है सरकान ने इसके लिए सरकारी पैंसल मिलती है ये सरकारी सेवा सब्सक्राइल को अब यह कजारा रुपर हो गई है सरकान नहीं यह है योगी जी नहीं इसको जब रिक्से बैटरी बाला रिखाया यह सरकान नहीं वेजा है कि अ